भारतिय रेल 12 मई से चरन बत करीके से पैसेंजर ट्रेन्स का परचालन फिर से आरम कर रही है ये ट्रेने नई दिल्दी रेलवे स्टेशन से स्पेशल ट्रेन्स के रूप में 15 डेस्टिनेशन्स के लिए चलेगी ग्रेह मंत्राले ने आज आपता प्रबंधन अधिनियम के अंतरगर ट्रेन द्वारा लोगों की आवाजाही के संदर्भ में एसोपी जारी की है जिसके तहब ट्रेंस के शिड्यू, टिकट्स की बुकें एवं लोगों की आवाजाही से संपंदित प्रक्रिया इत्यादी के बारे में रेलवेज ग्यापक प्राचार करेगी। कनफर्मड इटिकट होने पर ही पैसेंजर रेलवे स्टेशन में एंट्री प्राप्त कर सकता है। इस कनफर्मड इटिकट के आधार पर वह स्टेशन तक आ सकता है। उसे अलग से कर्फ्यू पास वगेरा लेने की ज़रूरत नहीं। स्टेशन पर पैसेंजर्स की स्क्रीनिंग होगी और केवल एस्म्टोमाटिक पैसेंजर्स को ही ट्रेन पर बोर्ड करने की अनुमती दी जाएगी। पैसेंजर्स को हर समय फेस मास्क या फेस कवर पहनना होगा, उन्हें सोशल डिस्टंसिंग का अनुपालन करना होगा, गंताव्य पर पहुचने पर यातरी को राज्य सरकार द्वारा पारत किये गए हेल्थ प्रोटोकॉल्स का अनुपालन करना होगा.